पवन सिंह की फिल्म हर हर गंगे का जब ट्रेलर रिलीज हुआ तो इस ट्रेलर के बारे में पवन सिंह को पोस्ट करने को कहा जाता है, दर्शकों को बताने के लिए कहा जाता है कि ट्रेलर रिलीज हो गया है, लेकिन कितना भी मेहनत किया जा रहा था पवन सिंह की टीम, पवन सिंह तक ये बात नहीं पहुँच रही थी और एक पोस्ट करने में पूरा दिन लग गया था। इसके अलावा इसके प्रमोशन के लिए जो पहले से चर्चा हो रही थी कि खूब अलग तरीके से प्रमोशन किया जाएगा, काफ़ी भव्य प्रचार होगा, लेकिन प्रचार के लिए पूरी प्लानिंग करके रखी गई थी, लेकिन ना वहां पे पवन सिंह पहुंचे, ना ही पवन सिंह की टीम पहुंची और ये सारा दुखड़ा रो रहे हैं chandan upadhyay, जो इस फिल्म के डायरेक्टर हैं। उनका एक ऑडियो क्लिप वायरल हो रहा है जिसमें वो किसी ब्लॉगर से बात कर रहे हैं और उससे ही बता रहे हैं कि कितनी परेशानी उनको इस फिल्म के प्रमोशन के लिए झेलनी पड़ रही है और पवन सिंह और उनकी टीम सुन ही नहीं रही है कि इस फिल्म का प्रमोशन किया जाए। वो बताते हैं कि मैंने विक्की सिंह से बात किया, मैंने उनके मैनेजर दीपक सिंह से बात किया, पवन जी से संपर्क नहीं हो पा रहा है। पूरा मीडिया हाउस, बड़े-बड़े जो नेशनल मीडिया चैनल है वो पवन का इंटरव्यू लेना चाहते हैं ताकि इस फिल्म के बारे में बात हो सके, लेकिन पवन सिंह बिल्कुल भी टाइम नहीं दे रहे हैं, किसी से बात नहीं करना चाहते हैं। यानी कि हर हर गंगे जो इतनी बड़ी फिल्म है उसके प्रमोशन में पवन सिंह कोई अपना इन्वॉल्वमेंट नहीं दिखा रहे हैं, वो शामिल ही नहीं होना चाहते हैं। इसके अलावा chandan upadhyay खुन्नस में उस इंटरव्यू में इतना तक कहते हैं कि उनको टिकट लेना है और ये फिल्म स्वच्छ भारत के ऊपर बनी हुई थी, मोदी जी के मिशन के ऊपर बनी हुई थी, तो अगर ये फिल्म अच्छी चलती, नाम होता तो शायद टिकट भी मिल जाता, लेकिन पवन सिंह को इस फिल्म से कोई मतलब नहीं है। अब जो ये ऑडियो क्लिप वायरल हो रहा है, जो एक कॉल रिकॉर्डिंग के जैसा है, इसमें chandan upadhyay ने पवन सिंह की टीम, उनके ऊपर क्या कुछ इल्जाम लगाया है, कैसे इस फिल्म के प्रमोशन से एकदम बचकर भाग रहे हैं और सबसे बड़ी चीज कि जो पांच भाषा में ये फिल्म आने वाली थी उसका क्या होने वाला है, पूरी कहानी विस्तार से आपको वीडियो में आगे बताएंगे। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। पवन सिंह के फिल्म के डायरेक्टर chandan upadhyay, जो किसी नाम के मोहताज नहीं है, हालांकि उन्होंने इतना ज़्यादा इंटरव्यू दिया है इस फिल्म के बारे में, एक तरफा अगर कोई एक आदमी प्रमोशन कर रहा है हर हर गंगे के बारे में, कोई अगर लगातार बात कर रहा है तो वो अकेले chandan upadhyay हैं, तो भोजपुरी के दर्शक उनको अच्छे से जानते हैं। वो यहाँ तक कहते हैं कि मैं चार करोड़ इस फिल्म में लगा चुका हूँ, यानी वो अपने प्रोड्यूसर की बात करते हैं, पूरी टीम की बात करते हैं कि हमने चार करोड़ इस फिल्म के बजट में लगाया था, लेकिन हमारा चार करोड़ फीका पड़ गया है। वो एक गाली देते हुए एक शब्द कहते हैं कि चार करोड़ लगा के हम लोग ये बन गए हैं, लेकिन दस लाख लगाने वाले यानी एक गाना बनाने वाले लोग, एल्बम वाले लोग हम पे भारी हैं। पवन जी गाना के बारे में प्रमोशन करने के लिए तैयार हैं, गाना आएगा तो उसके लिए तमाम बातें करने के लिए तैयार हैं, लाइव आने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये चार करोड़ की बजट वाली फिल्म रिलीज होने वाली है और इसके प्रमोशन के लिए जब हम उनसे बात करने जा रहे हैं तो ना ही उनकी कोई टीम के लोग सुन रहे हैं और ना ही पवन सिंह तक ये बात पहुंच रही है, कोई उनका रिस्पॉन्स आ रहा है। chandan upadhyay बताते हैं कि जिस दिन ट्रेलर रिलीज होने वाला था उस दिन हम लोगों ने प्लानिंग की थी कि हम लोग अस्सी घाट पे जाएंगे। उस दिन स्वच्छ भारत दिवस मनाया जा रहा था, दो अक्टूबर का समय था, जो स्वच्छता मिशन को लेकर पूरे एक तरफ से धूम धड़ाका से सब कुछ हो रहा था, तो हम लोग भी वहाँ पे पहुँचते। प्लानिंग था कि वहाँ पर जाकर हम लोग थोड़ी सफाई करेंगे, उसके बाद जैसे ही शाम होगा हमने एक बो-, बोट बुकिंग की थी और बोट में बड़ी सी एलईडी स्क्रीन लगाकर वहाँ पे हर हर गंगे का ट्रेलर चलाया जाता, पूरा प्रमोशन होता और इस प्रमोशन के बाद लगातार पवन सिंह जी कहीं कहीं इंटरव्यू देते और इसमें जो भी खर्च हो रहा था वो हम लोग लगाने के लिए तैयार थे। मतलब कि पाँच छः लाख का बजट उन्होंने डिसाइड किया था इस प्रमोशन के लिए और ये सारा खर्चा जो प्रोडक्शन हाउस है, फिल्म बनाने वाले लोग हैं, वो करने वाले थे। बावजूद इसके पवन सिंह टाइम देने तक के लिए तैयार नहीं होते हैं। उनके तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है कि वो प्रमोशन करने जाएंगे या नहीं जाएंगे और बदले में इसका जवाब आता है कि हमको आरा कोर्ट जाना पड़ रहा है, तो हमको गाना का शूटिंग करना पड़ रहा है और वो कह रहे हैं कि शूटिंग भला हम किसी का कैसे टाल सकते हैं। मतलब कि चार करोड़ की बनी हुई एक फिल्म का प्रमोशन, वो फिल्म भले फ्लॉप हो जाए, पिट जाए, वो पवन सिंह को पसंद है, लेकिन फिल्म का प्रचार नहीं करेंगे। वो फिल्म के प्रचार के लिए वो समय नहीं देंगे क्योंकि उनके लिए एल्बम ज़्यादा ज़रूरी है और जो ऑडियो क्लिप, जो कॉल रिकॉर्डिंग chandan upadhyay का वायरल हो रहा है, उसमें एकदम वो खुन्नस से, काफ़ी परेशानी से पवन सिंह की टीम पर पूरा इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि हम लोग कितना भी कोशिश कर रहे हैं, वो एल्बम में कभी व्यस्त हो जा रहे हैं। कोई भी हम बात अगर पवन सिंह से करना चाहते हैं तो उनकी टीम तक ही बात सिमट के रह जाती है। वो दीपक सिंह के नाम का नाम लेते हैं खुलकर कि हमने उनसे संपर्क किया, मैंने बताया कि कैसे क्या प्लान करना है। फिल्म के डबिंग को लेकर वो बताते हैं कि इसको मैं पांच भाषा में रिलीज करने वाला था और एक डेढ़ करोड़ का बजट अलग से डिसाइड था कि इसको अलग-अलग भाषा में डब कराया जाएगा, लेकिन उसके लिए भी समय नहीं मिल रहा है। और जो हाल हमको दिख रहा है प्रमोशन का, इससे तो ऐसा लग रहा है कि डेढ़ करोड़ वो अलग से डूब जाता है। इसलिए अब फिल्म एक भाषा में भी अच्छे से रिलीज हो, इसके बारे में भी कुछ ठिकाना नहीं है, कुछ ठौर ठिकाना नहीं है कि फिल्म मल्टीप्लेक्सेस में रिलीज होगी या कितने सिनेमाघर इनको मिलेंगे, कितने थिएटर मिलेंगे, इसके बारे में कुछ भी समय पता नहीं चल पा रहा है क्योंकि पवन सिंह इस फिल्म के प्रमोशन में बिल्कुल भी टाइम नहीं देना चाहते हैं और ना ही इसके बारे में वो एक लाइव आ रहे हैं। उनको एक पोस्ट करवाना हो, स्टोरी डलवाना हो तो उसके लिए भी काफ़ी मेहनत करना पड़ रहा है। बाकी देखना है, वैसे तो जो फिल्म के दर्शक हैं, पवन के फैन हैं, वो इंतजार कर रहे थे इसका ज़बरदस्त प्रमोशन होगा, लेकिन पवन ने अपने दर्शकों को निराश किया है। देखना है आगे क्या होता है, फिल्म रिलीज हो भी होती है बीस तारीख को या नहीं होती है, या इसका डेट बढ़ाया जाता है। आप लोग पवन सिंह के इस रवैये पर क्या कुछ कहना चाहेंगे, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।